Friends, welcome to my channel neema's corner और मैं हूं नीमा। आज मैं आपके साथ दो अनारकली सूट्स के रिव्यू शेयर करने वाली हूं जो मैंने मंगवाए हैं zatki.com की तरफ से। zatki से मैंने 3 लहंगे मंगवाए थे और 2 अनारकली सूट्स मंगवाए थे। लहंगों के रिव्यू मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, नहीं देखा है तो देख लीजिए, आपको वो लहंगे बहुत पसंद आएंगे क्योंकि वो है बहुत अफोर्डेबल। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ दो अनारकली सूट जो कि अफोर्डेबल तो है ही और ब्यूटीफुल भी है। सूट अनस्टिच्ड है तो मैं आपको साइड में फोटो लगा दूंगी, उससे आपको बिल्कुल आइडिया लग जाएगा कि सिलने के बाद ये कितने अच्छे लगने वाले हैं। तो चलिए पहला सूट मैं आपको दिखाती हूँ। पहला सूट है इस तरीके से, ये पहले से बना हुआ है, इसमें स्लीव्स पहले से लगी हुई है, आप देख सकते हैं। तो ये आपको क्या करना है, बेसिकली साइड से एक सिलाई लगवानी है और आपका सूट बनके तैयार हो जाएगा। तो ये है इसके फ्रंट पोर्शन। जैसे जैसे हम नीचे की तरफ जाएंगे ना, आपको काम हैवी होता हुआ दिखता जाएगा। नीचे आपको इस तरीके से एम्ब्रॉयडरी मिल जाती है जिसमें स्टोन वर्क हो रखा है और सबसे नीचे आपको मिल जाता है इस तरीके से हैवी बॉर्डर, आप देख सकते हैं। बॉर्डर यहाँ से स्टार्ट होता है और इतना लंबा बॉर्डर है, मतलब अगर आप पहनेंगे ना तो नीचे से थोड़ा नीचे से आपका इसका बॉर्डर स्टार्ट हो जाएगा और काफी अच्छा बॉर्डर बना हुआ है। एम्ब्रॉयडरी की अगर मैं बात करूं तो एम्ब्रॉयडरी बहुत ही क्लीन है और बहुत सॉफ्ट कलर्स हैं इसके, मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत ज्यादा चटक भटक वाले कलर्स हैं। बहुत गर्मियों के हिसाब से मुझे इसके कलर्स बहुत अच्छे लगे। लड़कियां पहने या औरतें पहने, जो पहनना चाहती हैं वो पहनो, पर इसको पहनोगे ना तो गर्मियों में मजा ही आने वाला है। इस तरीके का गोल्डन बॉर्डर मिल जाता है जिसमें लगी हुई है इस तरीके की मोती। फ्लेयर इसका बहुत ज्यादा है, मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ से स्टार्ट होता है, देखिएगा खत्म ही नहीं हो रहा। तो ये मतलब फ्लेयर की अगर मैं बात करूं नीचे, इसका फ्लेयर बहुत ज्यादा है। तो जब आप पहनेंगे ना तो आपका अनारकली सूट का फ्लेयर बहुत अच्छा आएगा। कई ऑनलाइन सूट्स मैंने मंगवाए पहले, उनके साथ दिक्कत क्या होती थी ना, फोटो में तो इतने फ्लेयर ही लगते हैं और जब आते हैं ना तो बिल्कुल स्ट्रेट हो जाते हैं, पर इसके साथ मुझे ये दिक्कत नहीं हुई है। तो ये था सूट। अब मैं आपको स्लीव्स भी दिखा देती हूँ। स्लीव्स आपको मिलती है सिंपल जॉर्जेट फैब्रिक की और आगे मिलता है आपको इस तरीके का बॉर्डर। जो ये जॉर्जेट फैब्रिक है ना बहुत सॉफ्ट वाला है, मतलब स्किन पे ऐसे चुभेगा नहीं। और आपको आगे की तरफ मिल जाता है इस तरीके का बॉर्डर। तो फोटो मैंने यहाँ पे लगा दी है, आप एक बार देख लीजिएगा, आपको बिल्कुल आइडिया लग जाएगा। तो ये तो हो गई सूट की बात। लोअर के लिए आपको इस तरीके का फैब्रिक मिलता है। अगर आप पजामा बनवाना चाहते हैं तो आप इस तरीके के फैब्रिक से बनवा सकते हैं। पजामा का कपड़ा भी भाई बिल्कुल छोटा नहीं है, मैंने खोल के देख लिया है, मैं आपको भी दिखा देती हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये इतना है और ये डबल है। ये देखिए, फैब्रिक में कहीं से भी कंजूसी नहीं है। ये है, देख सकते हैं आप, यह है साटन का। तो आप इससे लोअर बनवा सकते हैं अपने लिए, जैसा भी लोअर बनवाना चाहें। दुपट्टे की अगर मैं बात करूं तो दुपट्टा आपको मिलता है नेट का, सॉफ्ट नेट है ये, और इस तरीके की साइड में हो रखी है एम्ब्रॉयडरी। ये देखिए इस तरीके से एम्ब्रॉयडरी हो रखी है और बीच बीच में आपको इस तरीके के सिल्वर थ्रेड से काम मिल जाएगा।
Suit के प्राइस की अगर मैं बात करूं तो ये है 1999 का अनारकली सूट है। ये बनने के बाद बहुत ही मस्त लगने वाला है। मैं जब बनवा लूंगी ना तो आपके साथ इसको शेयर जरूर करूंगी। ये है पहला सूट। अब सेकंड सूट मैं आपको दिखा देती हूँ। सेकंड सूट की अगर मैं बात करूँ तो वो भी सेमी स्टिच है, तो फोटो मैंने यहाँ लगा दी है, आपको बिल्कुल आइडिया लग जाएगा कि बनने के बाद ये कितना मस्त लगने वाला है। प्राइस की अगर मैं बात करूँ तो इसका प्राइस भी है 1999। तो चलिए अब सूट देख लेते हैं। फ्लेयर देख के तो दिल खुश हो गया मेरा। ये है इसका नेक पोर्शन, आपने यहाँ से नेक कटवाना है और फिर ये बन जाएगा। ये एक्चुअली इसी तरीके का नेक बनेगा जैसा मैंने अभी पहना हुआ है, छोटू सा, इस तरीके का इसका नेक बनेगा। ये है इस तरीके से साइड, क्योंकि ये बनेगा विदाउट स्लीव्स का गाउन, तो इस तरीके से आपको ये मिल जाता है। फैब्रिक की अगर मैं बात करूं तो ये सिल्क फैब्रिक का है और अंदर से आपको साटन की लाइनिंग मिलती है पूरे कपड़े में। तो ऐसा नहीं है कि भाई कहीं से ये ट्रांसपेरेंट तो नहीं लगेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसमें बीच में कोई डिजाइन नहीं है। हाँ, इसमें कलियां लगी हुई हैं तो ये इसकी लुक को और ज्यादा निखार रही हैं। तो ऊपर आपको एम्ब्रॉयडरी मिलती है इस तरीके से, आपको नेक पे एम्ब्रॉयडरी मिलती है और नीचे बॉटम पे एम्ब्रॉयडरी मिलती है। तो इसकी एम्ब्रॉयडरी आप देख सकते हैं। और नीचे की अगर एम्ब्रॉयडरी की मैं बात करूं तो इस तरीके की आपको नीचे भी एम्ब्रॉयडरी मिल जाती है। और एम्ब्रॉयडरी की अगर मैं बात करूं तो एम्ब्रॉयडरी है भाई इतनी सारी, ऐसा नहीं है कि जरा जरा सी एम्ब्रॉयडरी है, एम्ब्रॉयडरी बहुत अच्छे से की गई है। फ्लेयर की अगर मैं बात करूं तो इसका फ्लेयर बहुत जबरदस्त है, देख सकते हैं आप, यहाँ से शुरू है, मतलब इसका तो फ्लेयर ही नहीं खत्म हो रहा, जबकि ये सिंगल साइड है और ये बैक साइड अलग है। तो इसका फ्लेयर बहुत जबरदस्त होने वाला है, तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। दुपट्टा मैं आपको इसका दिखा देती हूँ। दुपट्टा है प्लेन और जिसमें है साइड में इस तरीके की लेस जो इसको बहुत जबरदस्त बना रही है। देखिए, हर चीज बहुत ज्यादा हैवी हो जाती है ना जब, तो समझ में नहीं आता देखने वाले को कि क्या ज्यादा अच्छा है। तो अगर सूट इतना हैवी है ना तो दुपट्टा प्लेन बहुत अच्छा लगता है, साइड में बॉर्डर लगाया हुआ इसमें इस तरीके का। तो ये है सेकंड सूट। अब मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको पहले वाला ज्यादा अच्छा लगा कि ये वाला। दोनों की फोटो मैंने साइड में लगा दी है तो आपको उससे आइडिया लग जाएगा। प्राइस की अगर मैं बात करूं तो दोनों का प्राइस है 1999। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक जरूर करेंगे, शेयर जरूर करेंगे और मेरे चैनल पर अगर नए हैं ना तो इसे सब्सक्राइब जरूर करेंगे। Thank you, thanks for watching.